नमः संस्कृताय मेरे प्यारे बच्चों, आपको हम कवि कुलगुरु कालिदासः पढ़ा रहे हैं संस्कृत के पहला पाठ। आज उसका समापन है। अंतिम पैराग्राफ के पहले वाला जो है, ग्यारह पृष्ठ पर जो पैराग्राफ है, उसी को आज पढ़ना है आपको। रघुवंशे कालिदासः रघुवंशीनां चित्रणं चित्रणं तथा करोति यथा भारतीय जनजीवनस्य दात्ता दर्शना दर्शानां सम्यक दिग्दर्शनं भवेत्। देखिए, बड़ी सुंदर बात कह रहे हैं कि रघुवंशे कालिदासः, कालिदास जी जो हैं, रघुवंश महाकाव्य जो उन्नीस सर्गों का है, जिसमें रघुवंशियों का वर्णन किया है महाकाव्य, तो कह रहे रघुवंशे कालिदासः, रघुवंश में कालिदास ने रघुवंशीनाम चित्रणम, रघुवंशियों का चरित्र चित्रण जिस प्रकार करोति मने किया है, यथा मने तथा मने जिस प्रकार करोति मने किया है, इस प्रकार किया है कि बता रहे हैं कि यथा भारतीय जन जीवनस्योदात्ता दर्शनम, भारतीय जनजीवन का श्रेष्ठ, उनके भारतीय जीवन की श्रेष्ठता श्रेष्ठता का और उनके उदात्तता का, उदारता का सम्यक माने भली बात दिग्दर्शनम, एक दिशा देखी जा सकती है। भारतीय जनजीवनों के उदात्त श्रेष्ठ जीवन जीवन का अच्छी तरह से भली प्रकार से एक पथ प्रदर्शक है, एक मार्गदर्शक है, जो सुंदर ढंग से रघुवंश में रघुवंशियों का चरित्र चित्रण कालिदास ने किया है। वह उस वह जान आपको मालूम होना चाहिए कि भारतीय जनजीवन के लिए वह एक उदात्त रूप में एक भली प्रकार रास्ता दिखाने वाला दर्शन है, दिखाने वाला है। रघुकुलजा राजानः प्रजाक्षेमाय बलिमाह बलिमाहरन। रघुकुलजाः माने रघुकुल में उत्पन्न होने वाले राजानः राजा लोग, प्रजाक्षेमाय माने प्रजा के कल्याण के लिए बलिमाहरन, बलिम आहरन, बलिम होता है टैक्स, कर जिसको कहते हो। तो राजा लोग टैक्स लेते थे ना, और उस टैक्स को लेकर के प्रजा में जैसे आपके यहाँ एक सरकार आपसे टैक्स लेती है, उसके बाद एक सड़क बनवाती है, बिजली देती है, पानी देती है, आपके देख रखाव की फ्री दवाई देती है आपको, तो फ्री उरी में नहीं, ये आपका ही पैसा लेकर के आपको पहुंचाया जाता है आपके पास तक सुविधा के रूप में। तो वही तर, उसी प्रकार बता रहे हैं कि रघुवंशी जो राजा लोग थे, कह रहे हैं कि रघुकुलजा, रघुकुल में उत्पन्न राजा न माने राजा लोग प्रजा क्षेमाय बलिमाहरन, प्रजा के कल्याण के लिए ही टैक्स लिया करते थे, अपने कल्याण के लिए नहीं, प्रजा के कल्याण के लिए ही वो टैक्स लेते थे। मित संयत संयत भाषिणास्ते सदा सत्यनिष्ठा आसन। मित संयत भाषिणास्ते, हमेशा परिमित और संयमित भाषा और सदा सत्यता ही में उनकी निष्ठा रहती थी। जो रघुवंशी राजा थे वो हमेशा कम बोलने वाले होते थे, मितभाषी जिसको कहते हैं, परिमित एकदम नपी तुल्य भाषा का ही उच्चारण करते थे और हमेशा सत्य निष्ठा में ही उनकी निष्ठा रहा करती थी। यशस्कामास्ते तदर्थम प्राणानपि त्यक्तुम सदैव उद्धता भुवन। यश कामना कीर्ति के लिए, यशस कामास्ते यश की कीर्ति के लिए ही, तदर्थम वे हमेशा उसके अपनी कीर्ति बनाए रखने के लिए, अपने यश को बचाए रखने के लिए ही, प्राणानपि त्यक्तुम प्राण को भी त्यागने के लिए सदैव उद्धता भुवन हमेशा तैयार रहते थे। अपने कीर्ति को बचाने के लिए, अपने प्राणों को भी सदा त्यागने के लिए सदैव तत्पर रहते थे। कहा गया है ना, रकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाई पर बचन न जाई। तो अपनी कीर्ति, अपने यश को रक्षा करते थे, अपने हमारी कीर्ति में कोई दाग न लगने पाए, इसके लिए अगर उनको प्राण भी त्यागना होता था तो त्यागने के लिए सदैव तत्पर रहा करते थे। केवलम संत्यर्थे ते गृहमेधिनो बभूव, केवल संतानोत्पत्ति के लिए ही गृहस्थाश्रम में गृहस्थ धर्म का पालन करते थे। शैशवे विद्यार्जनम यौवने रंजनम वार्धक्ये मुक्त्यर्थम मुनिवदाचरणम तेषां व्रतमासीत। बाल्यावस्था, शैशवे माने बाल्यावस्था में वो विद्यार्जनम विद्या का अर्जन करते थे। विद्यार्जन करने के लिए बाल्यावस्था वो मानते थे कि विद्यार्जन के लिए, और यौवने रंजनम, यौवनावस्था रंजन के लिए उनकी होती थी, भोग विलास के लिए होती थी। वार्धक्य मने बुढ़ापा मुक्त्यर्थम, मुनि मुक्ति के लिए हुआ करती थी। मुनिवदाचरणम, मुनि की तरह उनका आचरण तेषाम व्रतमस्थिति, उन लोगों का व्रत रहता था। व्रतमासी व्रत था। बाल्यावस्था में विद्यार्जन करना और युवावस्था में लोकरंजन करना और बुढ़ापे में मुक्ति के लिए तत्पर रहना और सदैव हमेशा मुनिवत, मुनि की तरह जैसे एक मुनि का आचरण होता है उसी प्रकार से उनका व्रत का आचरण संकल्प था कि मैं ऐसा करूंगा। बाल वृद्ध वनितादीनाम, बाल मने बच्चों का, वृद्ध मने बुढ़ापे का और वनिता मने स्त्रियों का की तरह यदाचरणम, जो आचरण कालिदास काव्य निरूपितम, कालिदास के काव्य में लिखा गया है, बताया गया है, देखा गया है, पढ़ा गया है, तत्सर्वथा वह हमेशा भारतीय संस्कृति गौरवानुरूप में भारतीय संस्कृति के गौरव के अनुरूप ही है। बालकों का, वृद्धों का और स्त्रियों का जो आचरण कालिदास के काव्य में निरूपण की, निरूपित किया गया है, लिखा गया है, बताया गया है, वह हमेशा भारतीय संस्कृति के गौरव के अनुरूप ही है। आही भवत, देखिए यहाँ भवतः लिख दिया गया, आही भवतः नहीं, इसको आहिमवतः होना चाहिए, माँ होना चाहिए, भा नहीं होना चाहिए। आहिमवतः माने हिमालय से लेकर के सिंधुवेलाम यावत, माने समुद्र तक, समुद्र पर्यंत। हिमालय उत्तर में है ना, और समुद्र दक्षिण में, तो माने हिमालय से लेके समुद्र पर्यंत तक। यावत विकीर्णा गौर भारत गौरव गाथा, जो भारत की गाथा विकीर्णा माने फैली हुई है, कालिदेश कालिदासेन का कालिदासेन माने कालिदास के द्वारा स्वकृति सुनिबद्धा, कालिदास के स्वकृति माने कालिदास ने अपनी कृति में उसको निबद्ध किया है, रचा है, पिरोया है। जो भारत की गौरव गाथा हिमालय से लेकर के समुद्र पर्यंत तक वर्णित है, अच्छी बनाई गई है, ओह उस गौरव गाथा को, भारत की गौरव गाथा को कालिदास ने अपने काव्य में निरूपण किया है। रघुवंशे मेघे कुमार संभवे च, रघुवंश में मेघे माने मेघदूतम में, कुमार संभवे माने कुमार संभव में, भारत देशस्य भारत देश के विविध भूभागानाम अनेकों भूभागों का, गिरि काननादीनाम, गिरि माने पहाड़ और कानन माने जंगलों का, यादृक माने जिस प्रकार से स्वाभाविकम मनोहारी चित्रम लभ्यते, सुंदर स्वाभाविक और मन को हर लेने वाला चित्रण प्राप्त होता है। स्वचक्षुषा नावलोक्य तत्संभवती, स्वचक्षुषा अपनी आंखों से अनवलोक्य, ऐसा और कहीं दिखाई नहीं देता है, तत्संभवत उस प्रकार से वह संभव और अन्यत्र नहीं है। तथा विधम जिस प्रकार तस्य देश प्रेम, उनका देश प्रेम, तस्य काव्योत्कर्षम समुद्रणयति, जिस प्रकार उनका देश प्रेम उनके काव्य को आगे बढ़ाने में समुद्र मने अच्छी प्रकार से दृढ़ है। शंतु तत्रानल्पा संस्कृत कवयः किंतु कस्यापि कालिदासेन साम्यम नास्तु। संतु तत्रानल्पा, अनल्पा, अनल्पा माने बहुत सारे संस्कृत कवयः, संस्कृत के में बहुत सारे कवि हैं, किंतु कस्यापि कालिदासेन साम्यम नास्ति, लेकिन कोई भी कालिदास के समान नहीं है। कह रहा है संतु तत्रानल्पाः संस्कृत कवयः, संस्कृत में बहुत सारे कवि हैं, किंतु कश्याप मनि किंतु कोई भी कवि कालिदासेन साम्यम नास्ति, कालिदास के समान नहीं है। साधुक्तम, साधुक्तम माने ठीक कहा गया है, केनचित माने किसी के द्वारा, कालिदासा अनुरागिणः, कालिदास का जो प्रेम करने वाला था कोई, उसने ठीक कहा। क्या कहा ठीक? करें पुरा कवि ना।